Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ब्लड कैंसर या जिसको leukemia बोलते हैं उसके शुरुआती 10 लक्षण कौन से होते हैं। leukemia के सबसे पहले जो लक्षण दिखाई देते हैं उसमें क्या होगा, आपको अपने हाथ और पैर पर चकत्ते से दिखाई देते हैं, हल्के हल्के डार्क ब्राउन या ब्लैक कलर के आपको चकत्ते दिखाई देंगे। ये चकत्ते हाथ पर होते हैं मुख्यतः, उसके अलावा जोड़ों में पाए जाते हैं और शरीर के किसी भी भाग में इस तरीके की चकत्ते जो होते हैं वो पाए जाते हैं। दूसरा होता है, आपको अपनी त्वचा में क्या होता है, छोटे छोटे लाल लाल धब्बे से, मतलब छोटे छोटे से दाने से दिखाई देंगे। मुख्यतः ये शुरुआत इनकी पैरों पर से होती है तथा शरीर के किसी भी भाग पर हो सकते हैं, मतलब हाथ वगैरह पे इस तरीके के छोटे छोटे धब्बे हो सकते हैं। उसके अलावा क्या होता है कि बहुत सारे लोगों में शुरुआत में क्या होता है, नाक से खून भी आने लगता है। और क्या होता है उसके साथ साथ में क्या होता है कि शुरुआत में कुछ लोगों को बुखार रहता है, मतलब शरीर हल्का गर्म रहता है, बुखार का कारण नहीं पता चलता है और आपका शरीर जो होता है वो फीवर उसमें रहता है। साथ साथ में ऐसे लोगों को क्या होता है कि बार बार इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन मतलब कोई भी इन्फेक्शन, जैसे कि डायरिया है, खांसी है, नज़ला ज़ुकाम वगैरह ऐसा हो सकता है। साथ में कुछ लोगों को खांसी वगैरह भी बहुत कॉमन होती है। और एक मुख्य लक्षण होता है कि ऐसे व्यक्तियों में क्या होता है, इनकी जो होता है लिम्फ नोड, लिम्फ नोड जो हमारे तरीके का हमारे शरीर की एक रक्षा करते हैं, जिसमें सेल्स बनते हैं, लिम्फेटिक सेल्स बनते हैं जो हमारे शरीर की रक्षा करते हैं, उसमें सूजन आ जाती है। ये जो लिम्फ नोड होती है मुख्यतः क्या होता है कि हमारी जो आर्म पिट होती है, मतलब बगल में पाई जाती हैं गांठें, या फिर ये गर्दन में गांठें पाई जाती हैं। तो ये जो क्या होता है कि सूजन, इसमें लिम्फ नोड में सूजन आ जाती है। और साथ में क्या होता है कि इसकी जैसे जैसे स्टेजेस बढ़ती हैं तो उसमें क्या होता है कि व्यक्ति के शरीर का जो वजन होता है वो भी धीरे धीरे घटने लगता है। तो ये जो होते हैं 10 leukemia या ब्लड कैंसर के शुरुआती लक्षण होते हैं। अब आप इनकी जांच कैसे कर पाएंगे, तो इनिशियल उसके लिए टेस्ट होता है, जैसे कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट करवाएंगे तो उसमें आप देखेंगे डब्ल्यूबीसी का काउंट बढ़ा आएगा, साथ में ब्लास्ट सेल्स होंगे। उसके अलावा उसको फर्दर रिकन्फर्म करवाने के लिए आपको ब्लड स्मीयर की ज़रूरत पड़ सकती है। आगे आप डॉक्टर को दिखाएंगे तो वो आपका बोन मैरो टेस्ट वगैरह करवाएंगे, जिससे कंफर्म होगा कि आपको ब्लड कैंसर है कि नहीं है। सो, इस रिलेटेड अगर आपकी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। With this, thank you very much for watching health rainbow.